Hello students, I am Dr. Vinod Kamble. In this video we are going to see the question AIDA model. Now AIDA जो है ये एक एक्रोनिम है, मतलब एक शॉर्ट फॉर्म है जिसका फुल फॉर्म है अटेंशन, इंटरेस्ट, डिजायर और एक्शन। तो ये AIDA Model क्या होता है उसके बारे में हम लोग पढ़ते हैं। पहले हम लोग इसका इंट्रोडक्शन देखते हैं। Now AIDA Model जो है इसको मिस्टर ई के स्ट्रॉन्ग इन्होंने डेवलप किया है और उन्होंने इसके बारे में अपनी बुक के अंदर जिसका नाम है द साइकोलॉजी ऑफ सेलिंग उसके अंदर मेंशन किया हुआ है। तो ये आपको ऑब्जेक्टिव के पॉइंट ऑफ व्यू से काफी इंपॉर्टेंट है कि AIDA Model किसने इंट्रोड्यूस किया है। तो आपका आंसर होगा मिस्टर ई के स्ट्रॉन्ग। और उनके कौन से बुक के अंदर AIDA Model के बारे में मेंशन किया हुआ है तो वो है द साइकोलॉजी ऑफ सेलिंग। ये जो मॉडल होता है वो कंज्यूमर का परचेज बिहेवियर जानने में एडवर्टाइजर को या मार्केटर को हेल्प करता है। मतलब कस्टमर कोई भी प्रोडक्ट परचेज करते हैं तो उसमें उनका कैसा बिहेवियर होता है, मीन्स पहले वो क्या करते हैं फिर क्या करते हैं, तो ऐसे स्टेप जो होते हैं कंज्यूमर परचेज बिहेवियर के वो हम लोग को AIDA Model की वजह से पता चलता है। वो कैसे पता चलता है वो सारे स्टेप जो है हम लोग डिटेल में पढ़ने वाले हैं। सो, अभी सिर्फ आपको इतना ही याद रखना है कि ये जो मॉडल है उसकी वजह से एक मार्केटर को या एडवर्टाइजर को कंज्यूमर का परचेज बिहेवियर फाइंड आउट करने में हेल्प हो सकता है। जैसे मैंने आप लोगों को बोला एडा जो है ये एक एक्रोनिम है, मतलब ये शॉर्ट फॉर्म है जिसका फुल फॉर्म मैंने ऑलरेडी आपको बताया है। ए मतलब अटेंशन, आई मतलब इंटरेस्ट, डी मतलब डिजायर और ए मतलब एक्शन। तो जैसे मैंने आपको बोला कि ये मॉडल जो है वो कंज्यूमर का परचेसिंग बिहेवियर फाइंड आउट करने में मार्केटर को या एडवर्टाइजर को हेल्प करता है। अभी इसके बारे में हम लोग डिटेल में पढ़ते हैं कि किस तरीके से मार्केटर जो है कंज्यूमर बिहेवियर फाइंड आउट करके अपना प्रोडक्ट जो है कस्टमर को बेचता है। तो पहला स्टेज है अट्रैक्टिंग अटेंशन। हर एक एडवर्टीजमेंट जो होता है उसका पर्पज ये होता है कि वो एडवर्टीजमेंट के थ्रू एडवर्टाइजर अपने टारगेट ऑडियंस का अटेंशन अपने प्रोडक्ट की तरफ अट्रैक्ट करने की कोशिश करते हैं और अटेंशन अट्रैक्ट करने के अलग-अलग मेथड्स होते हैं। नाउ किस तरीके से एडवर्टीजमेंट के थ्रू जो एडवर्टाइजर्स होते हैं वो अपने प्रोडक्ट की तरफ कस्टमर का अटेंशन अट्रैक्ट कर सकते हैं, मतलब वो क्या कर सकते हैं अपने एडवर्टीजमेंट में जिसकी वजह से कस्टमर जो है उनका अटेंशन एडवर्टीजमेंट की तरफ अट्रैक्ट हो। तो पहली चीज अट्रैक्टिव हेडलाइंस होनी चाहिए, मतलब अच्छे हेडलाइंस होंगे तो डेफिनेटली लोग आपके एडवर्टीजमेंट की तरफ देखेंगे। तो अच्छे एडवर्टीजमेंट्स होने चाहिए, जैसे आप लोग यहाँ पे देख रहे हो कि ऐसा अगर बड़ा हेडिंग लिखा है कि 50% डिस्काउंट, सुपर सेल या buy one get one free, ऐसा अगर हेडलाइन होगा तो लोग क्या करेंगे, वो एडवर्टीजमेंट की तरफ अट्रैक्ट होंगे। दूसरी चीज अट्रैक्टिव इलुस्ट्रेशन। Now illustration का मतलब क्या होता है, इमेजेस या फोटोज। जैसे आप लोग देख रहे हो कि यहाँ पे बर्गर का अच्छा इलुस्ट्रेशन जो है वो प्लेस किया हुआ है, फिर यहाँ पे भी दीपिका पादुकोण का फोटो जो है वो प्लेस किया है। तो ये इलुस्ट्रेशंस भी क्या कर रहे हैं, लोगों का अटेंशन अट्रैक्ट करने में हेल्प कर रहे हैं।
Then using colours, because जितनी कलरफुल एडवर्टीजमेंट होगी उतना लोगों का वो एडवर्टीजमेंट की तरफ ध्यान अट्रैक्ट होने में हेल्प हो सकता है। Then size of the ad, कि एडवर्टीजमेंट कितनी बड़ी है उसके हिसाब से भी लोगों का अटेंशन जो होता है अट्रैक्ट करने में हेल्प करता है। जैसे आप हाईवे से जब पास होते हो तो वहाँ पे बड़े-बड़े होर्डिंग्स लगे रहते हैं और वो बड़े-बड़े होर्डिंग के ऊपर अच्छे-अच्छे इलुस्ट्रेशंस वगैरह होते हैं, जिसकी वजह से लोगों का अटेंशन जो होता है वो एड के तरफ अट्रैक्ट होता है। सो जितना ज्यादा बड़ा एड होगा उतना ज्यादा लोगों का वो एडवर्टीजमेंट की तरफ अटेंशन अट्रैक्ट होने में हेल्प होता है। छोटे-छोटे एड जो होते हैं, जैसे आप न्यूज़पेपर में वगैरह देखते हो, तो उनके तरफ शायद तक लोगों का ध्यान जो अट्रैक्ट नहीं हो। तो एडवर्टीजमेंट का साइज जो होता है वो भी टारगेट कस्टमर का अटेंशन अट्रैक्ट करने में हेल्प कर सकता है। Then highlighting the USP. USP का मतलब होता है यूनिक सेलिंग प्रपोजिशन। यूनिक मतलब अलग, सेलिंग मतलब बेचना और प्रपोजिशन मतलब फीचर। कि एडवर्टीजमेंट के अंदर आप लोगों को आपके प्रोडक्ट का यूएसपी हाईलाइट करना है कि आपके प्रोडक्ट में स्पेशल क्या है। जैसे यहाँ पे मसालों का एडवर्टीजमेंट किया है जिसके अंदर लिखा है real taste of South India, मतलब ये एक यूएसपी है प्रोडक्ट का कि आप लोगों को अगर साउथ इंडिया के फूड का रियल टेस्ट चाहिए तो आप ये मसाले परचेस करो। या यहाँ पे लिखा है two in one fairness cream, तो ये क्या किया है, प्रोडक्ट का यूएसपी जो है वो एडवर्टीजमेंट में यूज किया है और उसके थ्रू लोगों का अटेंशन जो अट्रैक्ट करने की कोशिश की है। तो ये यूएसपी के लिए लोग क्या करते हैं, वो प्रोडक्ट को परचेस करते हैं। तो ये यूएसपी जो है वो हाईलाइट करने के बाद में लोगों का अटेंशन अट्रैक्ट करना काफी इजी हो जाता है। तो हर एक एडवर्टाइजर अपने एडवर्टीजमेंट के अंदर अपने प्रोडक्ट की यूएसपी, मतलब उसके प्रोडक्ट में क्या स्पेशल है वो दिखाते हैं और लोगों का अटेंशन अट्रैक्ट करते हैं। और लास्ट में है म्यूजिक और जिंगल्स। ना म्यूजिक काफी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। जैसे कि आप लोग देखते हो कि कोई भी सीरियल होता है, मूवी होता है या एडवर्टीजमेंट होता है, तो अलग-अलग सीन के लिए अलग-अलग म्यूजिक होता है। जैसे अगर कॉमेडी चल रही है तो उसके लिए अलग से म्यूजिक होते हैं, सैड सीन चल रहा है तो उसके लिए अलग से म्यूजिक होता है, या कोई हैप्पी मोमेंट है तो उसके लिए अलग से म्यूजिक होता है। So music plays a very important role. Imagine करो कि कोई टीवी पे एडवर्टीजमेंट चल रहा है, उसमें कोई भी म्यूजिक नहीं है, तो वो एडवर्टीजमेंट एकदम डल लगेगा। तो अच्छी म्यूजिक आपको यूज करनी है जिसकी वजह से भी लोगों का अटेंशन जो है आपके प्रोडक्ट की तरफ अट्रैक्ट हो। और जिंगल्स, जिंगल्स क्या होते हैं, तो छोटे-छोटे जो सॉन्ग्स एडवर्टीजमेंट में यूज किए जाते हैं उसको जिंगल्स बोलते हैं। जैसे आपको निरमा का एडवर्टीजमेंट पता है, उसके अंदर जिंगल यूज किया है, जो हेमा, रेखा, जया, सुषमा, ये एक प्रॉपर जो उन्होंने छोटा सा सॉन्ग है वो अपने एडवर्टीजमेंट में यूज किया है और वो सॉन्ग के थ्रू उन्होंने प्रोडक्ट की इंफॉर्मेशन लोगों तक पहुंचाई है। फिर डेटॉल के एडवर्टीजमेंट में भी आप लोग देखते हो कि एक जिंगल यूज किया है जिसमें डेटॉल है, डेटालो हो, ऐसा उन्होंने क्या किया है, वो पूरे सॉन्ग के अंदर डेटॉल की जो इन्फॉर्मेशन है वो लोगों को प्रोवाइड की है। फिर बादशाह मसालों का एड आप देखते हो तो उसके अंदर भी एक सॉन्ग यूज किया है। सो, कुछ एडवर्टीजमेंट ऐसे होते हैं जिसके अंदर छोटे-छोटे सॉन्ग्स होते हैं और वो सॉन्ग के थ्रू एडवर्टाइजर अपने प्रोडक्ट की डिटेल लोगों तक पहुंचाते हैं, तो उसको जिंगल बोला जाता है। तो जितने अच्छे आप जिंगल्स बनाओगे, जितने अच्छे आप सॉन्ग्स बनाओगे, उतना लोगों का अटेंशन अट्रैक्ट करने में हेल्प होता है। तो ये अलग-अलग तरीके होते हैं जिसके थ्रू एडवर्टाइजर अपने टारगेट ऑडियंस का अटेंशन जो है वो अपने एडवर्टीजमेंट की तरफ अट्रैक्ट कर सकते हैं।
Now attention attract करने के बाद में सेकेंड स्टेज होता है क्रिएटिंग इंटरेस्ट। अटेंशन अट्रैक्ट करने के बाद में नेक्स्ट स्टेप होता है कि जो भी आपके प्रोस्पेक्ट है या टारगेट ऑडियंस है उनके माइंड में अपने प्रोडक्ट के बारे में एक इंटरेस्ट अराउज करना है या क्रिएट करना है। ये इंटरेस्ट किस तरीके से क्रिएट किया जा सकता है, तो यहाँ पे प्रोडक्ट के बेनिफिट जो होते हैं वो लोगों को बताए जा सकते हैं और इंटरेस्ट क्रिएट किया जा सकता है कि ये प्रोडक्ट यूज करने की वजह से आपको ये बेनिफिट मिलेगा करके। सो, यहाँ पे लोगों के मन में अपने प्रोडक्ट के बेनिफिट के अंडरस्टैंडिंग जो है वो क्रिएट करनी पड़ेगी। जैसे कि सपोज एक कोई एडवर्टाइजर है जिन्होंने क्या किया है, हाईवे के ऊपर बड़ा सा होर्डिंग लगाया हुआ है और वो होर्डिंग के अंदर काफी अच्छा हेडलाइन है, काफी अच्छे इलुस्ट्रेशन है, कलरफुल एडवर्टीजमेंट है, तो लोगों का ध्यान जो है वो एडवर्टीजमेंट की तरफ अट्रैक्ट हो गया। तो आपका पहला स्टेप हो गया अट्रैक्टिंग अटेंशन। एक बार अटेंशन अट्रैक्ट हो गया, फिर बाद में आपने एडवर्टीजमेंट के अंदर जो भी प्रोडक्ट के बेनिफिट्स लिखे हैं वहां पे लोगों का ध्यान जो है वो चला जाएगा। तो आपने यहाँ पे क्या किया, इंटरेस्ट क्रिएट किया। फिर बाद में एक बार अटेंशन अट्रैक्ट हो गया, उसके बाद में लोग जानना चाहते हैं कि प्रोडक्ट के बेनिफिट्स क्या है, तो एडवर्टाइजर ने क्या करना चाहिए, अपने प्रोडक्ट के जो बेनिफिट्स है वो एडवर्टीजमेंट के अंदर मेंशन करना चाहिए। सो क्रिएटिंग इंटरेस्ट स्टेज में क्या होता है कि प्रोडक्ट के जो बेनिफिट्स होते हैं वो कस्टमर्स को इन्फॉर्म किए जाते हैं। Now advertiser जो होते हैं वो यहाँ पे इंटरेस्ट क्रिएट करने के लिए दो चीजों का यूज कर सकते हैं, एक है बाइंग मोटिव और दूसरा होता है सेलिंग पॉइंट। ये बाइंग मोटिव का मतलब क्या होता है कि कस्टमर को प्रोडक्ट को परचेस करने के लिए मोटिवेट करना, उसके लिए कुछ चीजें जो होती है वो एडवर्टीजमेंट में हाईलाइट की जाती है। और सेलिंग पॉइंट कुछ ऐसे पॉइंट्स होते हैं जो प्रोडक्ट को सेल करने में सेलर को हेल्प करते हैं। सो एडवर्टाइजर जो है वो कस्टमर के माइंड में इंटरेस्ट क्रिएट करने के लिए बाइंग मोटिव्स को यूज कर सकते हैं और सेलिंग पॉइंट्स को यूज कर सकते हैं। कौन से कौन से बाइंग मोटिव्स होते हैं, तो जैसे सेफ्टी एंड सिक्योरिटी, कि आप लोग जैसे इंश्योरेंस का एडवर्टीजमेंट कर रहे हो तो आप कस्टमर को बता सकते हो कि इंश्योरेंस की वजह से आपको आपके लाइफ टाइम में प्रोटेक्शन मिलेगा, प्लस आपके बाद में आपके जो भी डिपेंडेंट होंगे उनको भी प्रोटेक्शन मिलेगा। सो इंश्योरेंस के वगैरह एडवर्टीजमेंट होते हैं तो उसके अंदर वो लोग सेफ्टी और सिक्योरिटी को हाईलाइट करते हैं और कस्टमर को पॉलिसी परचेस करने के लिए मोटिवेट करते हैं। तो ये एक बाइंग मोटिव है। दूसरा है कंफर्ट एंड कन्वीनियंट, जैसे ये कार का एडवर्टीजमेंट है तो वो कार के एडवर्टीजमेंट में वो लोग कंफर्ट और कन्वीनियंस दिखाएंगे कि ये कार की वजह से आपका रास्ता जो है वो कितना भी खराब होगा फिर भी ये कार के अंदर आप लोगों को पूरी कंफर्ट और कन्वीनियंस मिलेगी। तो अगर आपको अच्छे से ट्रैवलिंग को एंजॉय करना है तो आप लोग ये पर्टिकुलर कार को परचेस करो। तो इस तरीके से यहाँ पे कंफर्ट और कन्वीनियंस दिखा के कस्टमर को प्रोडक्ट परचेस करने के लिए मोटिवेट किया जा रहा है। फिर बाद में प्राइड एंड पोजीशन, कि हमारा प्रोडक्ट यूज करने की वजह से आपका स्टेटस जो है वो बढ़ जाएगा। जैसे आप लोग ओडोनिल के एडवर्टीजमेंट में देख सकते हो कि उसमें स्टेटस के बारे में दिखाया गया है कि घर में हमारे बाथरूम के अंदर हम लोग को ओडोनिल तो यूज करना ही है। उसी तरीके से कुछ ऐसे लग्जरियस प्रोडक्ट होते हैं, कुछ ऐसे महंगे प्रोडक्ट्स होते हैं जिसमें प्राइड एंड पोजीशन दिखा के कस्टमर को प्रोडक्ट परचेस करने के लिए मोटिवेट किया जाता है। Then love and affection, जैसे कि कैडबरी सेलिब्रेशन है तो कैडबरी सेलिब्रेशन आप आपके सिस्टर को वगैरह गिफ्ट कर सकते हो और आपका लव एंड अफेक्शन सिस्टर के तरफ दिखा सकते हो। या प्रेस्टीज का कुकर है तो हस्बैंड अपनी वाइफ को प्रेस्टीज का कुकर गिफ्ट कर सकते हो और अपना लव एंड अफेक्शन वाइफ के तरफ दिखा सकते हैं। तो ये चीज को दिखा के भी यहाँ पे बायर को प्रोडक्ट परचेस करने के लिए मोटिवेट किया जा सकता है।
एंड then economy economy मतलब बचत, कि ये प्रोडक्ट के अंदर इतना आपको डिस्काउंट मिलेगा या ये प्रोडक्ट को परचेज करने की वजह से आपकी इतनी बचत होगी, जैसे बिग बाजार वगैरह है या अमेज़न वगैरह है, वो इकोनॉमी को यूज करते हैं और इसको यूज करके यहाँ पे कस्टमर को प्रोडक्ट परचेज करने के लिए मोटिवेट किया जा सकता है। तो ये सारे तरीके हैं जिनको बाइंग मोटिव बोला जाता है। इनको यूज करके मार्केटर क्या करते हैं, कस्टमर को प्रोडक्ट परचेज करने के लिए मोटिवेट करते हैं। ना दूसरी चीज मैंने आपको बोली जो कस्टमर के मन में प्रोडक्ट के बारे में इंटरेस्ट क्रिएट करती है वो है सेलिंग पॉइंट। तो कुछ सेलिंग पॉइंट्स होते हैं जो एडवर्टाइजर अपने एडवर्टीजमेंट के अंदर हाईलाइट करते हैं और उसकी वजह से प्रोडक्ट जो होता है वो सेल करने में सेलर को हेल्प होता है। तो ऐसे कौन से पॉइंट जो होते हैं वो सेलर अपने एडवर्टीजमेंट में दिखा सकते हैं। तो प्रोडक्ट की क्वालिटी के बारे में बोल सकते हैं कि हमारा प्रोडक्ट जो है अच्छा क्वालिटी का है। जैसे पतंजलि का अगर आप एडवर्टीजमेंट देखोगे तो उसके अंदर वो बोलते हैं कि हमारा जो हनी है वो काफी शुद्ध है करके, तो क्वालिटी को दिखाया जा रहा है जो एक सेलिंग पॉइंट है। Then price को दिखाया जा सकता है कि हमारा प्रोडक्ट का प्राइस जो काफी सस्ता है। फिर बाद में साइज ऑफ द प्रोडक्ट कि हमारा प्रोडक्ट जो है काफी बड़े साइज का है, जिसमें आप लोग फ्रिज का एग्जांपल ले लो, गाड़ी का एग्जांपल ले लो, तो साइज की बात करके भी यहाँ पे एडवर्टाइजर जो अपने प्रोडक्ट को सेल करने की कोशिश कर सकते हैं। Then use of the product, मतलब कि हमारे प्रोडक्ट को आप मल्टीपर्पज के लिए यूज कर सकते हैं वगैरह, या हमारा प्रोडक्ट यूज करना कितना ईजी है। फिर बाद में इमेज ऑफ द कंपनी कि हमारी कंपनी जो है इतने साल पुरानी है और हमारी कंपनी हमेशा कस्टमर्स को बेटर सर्विस देती है। तो ये सारे सेलिंग पॉइंट्स होते हैं जिसको हाईलाइट करके यहाँ पे सेलर जो अपने प्रोडक्ट को सेल करने की कोशिश करते हैं। तो ये कुछ बाइंग मोटिव्स है जिसके थ्रू सेलर जो है कस्टमर को प्रोडक्ट परचेस करने के लिए मोटिवेट करते हैं, और ये कुछ सेलिंग पॉइंट्स है जिसके थ्रू सेलर जो है वो अपने प्रोडक्ट को सेल करने की कोशिश करते हैं। तो ये बाइंग मोटिव और सेलिंग पॉइंट जो है ये कस्टमर के माइंड में प्रोडक्ट के बारे में इंटरेस्ट क्रिएट करने में हेल्प करता है। तो आपने अटेंशन अट्रैक्ट किया, अपने कस्टमर के माइंड में वो प्रोडक्ट का इंटरेस्ट क्रिएट किया, जहां पे अपने प्रोडक्ट के बेनिफिट जो कस्टमर्स को बताए और जिसकी वजह से कस्टमर के माइंड में आपके प्रोडक्ट के बारे में इंटरेस्ट क्रिएट हुआ। Then third step is creating desire. Now desire मतलब क्या होता है, एक अनसेटिस्फाइड क्रेव होता है, मतलब आपकी कोई एक इच्छा होती है उसको डिजायर बोला जाता है। एडवर्टीजमेंट जो होता है वो कस्टमर के माइंड में प्रोडक्ट के बारे में डिजायर क्रिएट करता है। तो एडवर्टीजमेंट से किस तरीके से कस्टमर के माइंड में डिजायर क्रिएट किया जा सकता है, तो एडवर्टीजमेंट में आप प्रोडक्ट के डिस्काउंट के बारे में बात कर सकते हो कि ये प्रोडक्ट परचेस करने की वजह से आपको इतना डिस्काउंट मिलेगा। सेकेंड, आप कस्टमर को फ्री गिफ्ट ऑफर कर सकते हो। फिर आप लोग एडवर्टीजमेंट में हाईलाइट कर सकते हो कि हमारी जो कंपनी है या हमारा जो प्रोडक्ट है वो आईएसओ या आईएसआई सर्टिफाइड है। नाउ आईएसओ और आईएसआई के बारे में आपको पता है कि ये सर्टिफिकेशन का मतलब क्या होता है कि वो प्रोडक्ट की क्वालिटी जो काफी अच्छी है। तो बहुत सारी कंपनी जो है वो अपना आईएसओ करवाती है और उसको वो अपने एडवर्टीजमेंट में हाईलाइट करते हैं कि हमारी कंपनी जो आईएसओ सर्टिफाइड है, जिसकी वजह से कस्टमर को प्रोडक्ट की क्वालिटी के बारे में अश्योरेंस मिलता है। तो उसको भी एडवर्टीजमेंट में हाईलाइट किया जा सकता है। देन ऑफरिंग वारंटी, मतलब कस्टमर को आप प्रोडक्ट के बारे में वारंटी देते हो, बिकॉज ड्यूरेबल प्रोडक्ट जो होते हैं उसमें कस्टमर को प्रोडक्ट की वारंटी चाहिए रहती है।
Then using testimonial. Testimonial का मतलब क्या होता है कि कोई एक पर्टिकुलर पर्सन जो प्रोडक्ट के बारे में पॉजिटिव बोल रहा है, जैसे ये लॉरियल का शैम्पू है, तो ऐश्वर्या राय यहाँ पे क्या कर रही है, वो प्रोडक्ट का टेस्टिमोनियल दे रही है कि वो प्रोडक्ट कैसे अच्छा है, उसके पॉजिटिव साइड जो होती है वो हाईलाइट कर रही है। तो ऐश्वर्या यहाँ पे लॉरियल पेरिस का ये जो शैम्पू है उसका टेस्टिमोनियल कर रही है, मतलब उसके बारे में पॉजिटिव बोल रही है। तो ये सब चीजों के थ्रू यहाँ पे कस्टमर के माइंड में एक डिजायर क्रिएट की जा सकती है या इच्छा क्रिएट की जा सकती है कि वो प्रोडक्ट को अभी परचेस करना चाहिए करके। सो, एक बार आपने कस्टमर के माइंड में इंटरेस्ट क्रिएट किया, अभी आप कस्टमर को क्या कर रहे हो, अलग-अलग ऑफर्स दे रहे हो, जिसमें आप डिस्काउंट, फ्री गिफ्ट, वारंटी वगैरह ये सब दे रहे हो, जिसकी वजह से कस्टमर को अभी वो प्रोडक्ट परचेस करने की एक इच्छा निर्माण हो गई। और एक बार डिजायर क्रिएट हो गया तो लास्ट में होता है सिक्योरिंग एक्शन। जब तक कस्टमर कोई भी प्रोडक्ट को परचेस नहीं करते हैं तब तक वो एड कैंपेन का कोई भी यूज नहीं होता है। तो यहाँ पे कस्टमर को वो प्रोडक्ट परचेस करने के लिए कन्विंस किया जाता है। कोई भी एडवर्टीजमेंट कैंपेन जो होता है उसका अल्टीमेट ऑब्जेक्टिव ये होता है कि जो भी टारगेट ऑडियंस है उनको इंड्यूस करना ताकि वो जाके वो प्रोडक्ट को परचेस करे। सो, यहाँ पे किस तरीके से कस्टमर को इंड्यूस किया जाता है ताकि वो जाके प्रोडक्ट को परचेस करे, तो अलग-अलग चीजों को यूज किया जा सकता है। जहाँ पे कंपनी क्या कर सकती है, एडवर्टीजमेंट के अंदर अपने शॉप का एड्रेस दे सकती है या अपने शॉप का कॉन्टैक्ट नंबर वगैरह दे सकती है, जहाँ पे कस्टमर जो है विजिट कर सकते हैं या कॉन्टैक्ट कर सकते हैं और प्रोडक्ट के बारे में इंक्वायरी कर सकते हैं। सो, आप देखोगे कि बहुत सारे एडवर्टीजमेंट्स होते हैं जहाँ पे एडवर्टीजमेंट के नीचे उनके कॉन्टैक्ट डिटेल्स दिए रहते हैं या उनके शॉप का एड्रेस दिया रहता है ताकि कस्टमर आके अभी वो प्रोडक्ट को परचेस करे, because अभी कस्टमर के माइंड में वो प्रोडक्ट के बारे में इंटरेस्ट भी क्रिएट हुआ है और डिजायर भी क्रिएट किया है और कस्टमर को अभी वो प्रोडक्ट परचेस करना है। तो कंपनी को यहाँ पे क्या करना पड़ेगा कि कस्टमर वो प्रोडक्ट को परचेस करे, इसके लिए शॉप का एड्रेस देना पड़ेगा और कॉन्टैक्ट नंबर देना पड़ेगा। प्लस एडवर्टीजमेंट के अंदर कुछ वर्ड्स यूज करने चाहिए, जैसे लास्ट डे है, ऑफर इतने डेट तक ही वैलिड है, या फर्स्ट कस्टमर के लिए ये ऑफर है। ऐसे सब वर्ड्स अगर एडवर्टीजमेंट में यूज करेंगे तो उसकी वजह से क्या होगा कि लोग जो जल्दी जल्दी वो प्रोडक्ट को परचेस करने के लिए इंड्यूस हो जाएँगे। तो यहाँ पे आप लोग देख रहे हो कि देखो ये एडवर्टीजमेंट में लिखा है हरी अप करके और यहाँ पे उनका व्हाट्सएप नंबर वगैरह दिया हुआ है। फिर ये टाटा स्काई का एडवर्टीजमेंट आप लोग देख सकते हो कि वहाँ पे भी लिखा हुआ है कि थ्री इयर्स का वारंटी है या हरी अप, या आप जल्दी जल्दी इसको परचेस करो, कॉन्टैक्ट नंबर दिया हुआ है। तो ये सब चीजें करके आप लोग क्या करते हो, कस्टमर को यहाँ पे इंड्यूस करते हो कि वो जाए और प्रोडक्ट को परचेस करे। सो AIDA Model जो होता है इसके अंदर चार स्टेप बताया है जो हम लोग को कंज्यूमर के परचेज बिहेवियर के बारे में बताता है, जहां पे मार्केटर को सबसे पहले कस्टमर का अटेंशन अट्रैक्ट करना पड़ता है, फिर कस्टमर के माइंड में प्रोडक्ट के बारे में इंटरेस्ट क्रिएट करना पड़ता है, फिर कस्टमर के मन में वो प्रोडक्ट को लेके डिजायर क्रिएट करना पड़ता है और लास्ट में कस्टमर को एक्शन करना, मतलब वो प्रोडक्ट को परचेस करने के लिए यहाँ पे कुछ टेक्निक्स यूज किए जाते हैं। तो ये स्टेप बाय स्टेप यहाँ पे कस्टमर का परचेज बिहेवियर जो होता है मार्केटर को समझना बहुत जरूरी होता है, जिसके थ्रू मार्केटर इफेक्टिवली अपना प्रोडक्ट जो कस्टमर को बेच सकते हैं।
So this was all about AIDA model. ये मेरे यूआरएल है जहां से मैंने इमेजेस लिए हैं। Thank you students, please do like, share, comment and subscribe to my YouTube channel and also recommend my channel to your friends. We will meet in the next video.